बारिश भला किसे पसंद नहीं होती, लेकिन परेशानी तब हो जाती है जब ये आफत बनकर बरसती है। इन दिनों पहाड़ी इलाके खासतौर से उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में बादल फटने की काफी घटनाएं सुनने को मिल रही हैं। ये ऐसी खतरनाक आपदा होती है कि जिसमें लोगों के घर जमीन में धंस जाते हैं या फिर बह जाते हैं। बादल फटने से भारी संख्या में जान माल की हानि होती है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर बादल फटना किसे कहते हैं और ये क्यों फटता है। बादल का फटना एक प्राकृतिक घटना है। जब बादल फटता है तो अचानक तेज बारिश होती है, जिससे बाढ़ जैसे हालात पैदा हो जाते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार जब एक जगह पर बहुत कम समय में अचानक भारी बारिश होने लगती है तो उसे बादल फटना कहते हैं। इस दौरान पानी से भरे बादल की बूंदें अचानक तेजी से जमीन पर गिरती हैं। इसे फ्लैश फ्लड या क्लाउड बर्स्ट भी कहते हैं। अचानक तेजी से फटकर बारिश करने वाले बादलों को प्रेग्नेंट क्लाउड भी कहते हैं। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक बादल फटने की घटना तब होती है जब काफी ज्यादा नमी वाले बादल एक जगह पर रुक जाते हैं और वहां मौजूद पानी की बूंदें आपस में मिलने लगती हैं। बूंदों के भार से बादल का घनत्व काफी बढ़ जाता है, जिससे अचानक भारी बारिश पड़ने लगती है। बादल फटने पर सौ मिलीमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बारिश हो सकती है। बहुत कम समय में भारी बारिश होने को ही बादल फटना कहते हैं। बादल फटने की घटना ज्यादातर पहाड़ों पर ही क्यों होती है? वैज्ञानिकों के अनुसार पानी से भरे बादल पहाड़ी इलाकों में फंस जाते हैं। काफी ऊंचाई होने की वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाते और अचानक फट जाते हैं। इस दौरान इतनी तेजी से जमीन पर पानी गिरता है कि पर्टिकुलर एक जगह पर कई लाख लीटर पानी तेजी से गिरता है। कुछ ही समय में दो सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश हो जाती है। अक्सर पहाड़ों पर पंद्रह किलोमीटर की ऊंचाई पर बादल फटते हैं। पहाड़ों पर बादल फटने से इतनी तेजी से बारिश होती है कि बाढ़ जैसे हालात हो जाते हैं। पहाड़ों की बनावट की वजह से पानी नहीं ठहर पाता और वो तेजी से नीचे की ओर आने लगता है। इस दौरान पानी के साथ मिट्टी, कीचड़ और पत्थरों के टुकड़े बहकर आ जाते हैं। पानी का ये सैलाब इतना खतरनाक होता है कि जो भी इसके रास्ते में आता है ये उसे अपने साथ लेकर ही दम लेता है। न सिर्फ पहाड़ों बल्कि मैदानी इलाकों में भी फटते हैं बादल। ज्यादातर लोगों का यही मानना है कि बादल फटने की घटनाएं सिर्फ पहाड़ी इलाकों में होती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मुंबई में छब्बीस जुलाई दो हज़ार पाँच को जब बादल फटा तो हर कोई हैरान रह गया। उन बादलों से गर्म हवा जा टकराई थी। दरअसल कई बार बादल गर्मी सहन नहीं कर पाते। गर्म हवा के झोंके के छूने भर से ही बादल फटने की संभावना बढ़ जाती है। बादल फटने के दौरान बादलों की तेज आवाज, बिजली चमकना, तूफान और भारी बारिश होती है। इतनी मूसलाधार बारिश होती है कि बाढ़ जैसे हालात हो जाते हैं और हर ओर तबाही का मंजर फैला होता है।
बादल कितनी तरह के होते हैं? अब ये भी जान लेते हैं कि आखिर बादल कैसे बनते हैं और ये कितनी तरह के होते हैं। बादल पानी या बर्फ के छोटे कणों से मिलकर बनते हैं। ये कण इतने हल्के होते हैं कि वो हवा में आसानी से उड़ सकते हैं। जब हवा नम होती है और उसके अंदर जलवाष्प मौजूद होते हैं तब बादलों का निर्माण होता है। अगर हवा गर्म है तो उसमें ज्यादा मात्रा में जलवाष्प पाया जाता है। जब हवा में मौजूद नमी थोड़ी ठंडी हो जाती है तब जलवाष्प और बर्फ एक साथ मिलकर बादल बन जाते हैं। ये बारिश बर्फबारी और ओले की बारिश के रूप में धरती पर गिरते हैं। बादलों की प्रकृति और आकार के आधार पर ही इन्हें तीन भागों में बांटा जाता है। सिरस क्लाउड। ऊंचाई पर उड़ने वाले नॉर्मल बादलों को सिरस कहते हैं। सिरस लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है रिंगलेट और कर्लिंग लॉक ऑफ हेयर। सरल शब्दों में इसे गोलाकार कह सकते हैं। ये बादल समुद्र तल से सोलह हज़ार पाँच सौ फीट से लेकर पैंतालीस हज़ार फीट के बीच ऊंचाई पर बनते हैं। इन्हें रोजाना आसमान में देखा जा सकता है। इस तरह के बादल काफी हल्के होते हैं। Cumulus cloud. Cumulus का अर्थ होता है ढेर। इस तरह के बादल रुई के ढेर की तरह दिखाई देते हैं। जब ये बादल गहरे रंग के होते हैं तो इनसे पानी या ओलों की बारिश होने की संभावना रहती है। ऐसे बादलों को क्यूम्यूलोनिम्बस कहते हैं। इस तरह के बादल एवरेस्ट पर्वत से दुगने ऊंचे भी हो सकते हैं। इनमें आधा करोड़ टन से ज्यादा पानी होता है। लैटिन भाषा में क्यूम्यूलोनिम्बस का अर्थ है पानी से भरा बादल। अक्सर क्यूम्यूलस बादल का आधार समतल होता है। ये जमीन से केवल एक हजार मीटर यानी तैंतीस सौ फीट ऊपर होते हैं। स्टार्टस क्लाउड। स्टार्टस क्लाउड का मतलब होता है फैला हुआ बादल। ये काफी लो लेवल के बादल होते हैं जो हॉरिजॉन्टल लेयरिंग के साथ होते हैं। ये बादल काफी नीचे होते हैं और पूरे आसमान को घेर लेते हैं। जब ऐसे बादल बारिश करते हैं तो उन्हें निम्बो स्टार्टस क्लाउड कहते हैं। बादल फटने की घटना के लिए कौन से क्लाउड जिम्मेदार होते हैं? बादल फटने की घटना के लिए क्यूम्यूलोनिम्बस बादल जिम्मेदार होते हैं। देखने में इस तरह के बादल काफी आकर्षक लगते हैं। ऐसा लगता है मानो आसमान में कोई बड़ा सा सफेद गोभी का फूल तैर रहा हो। इनकी लंबाई लगभग चौदह किलोमीटर तक होती है। जब इन बादलों में एकाएक नमी पहुंचनी बंद हो जाती है या हवा का कोई झोंका इनमें प्रवेश कर जाता है तो ये सफेद बादल गहरे काले रंग के हो जाते हैं और तेज गड़गड़ाहट के साथ पूरी ताकत से बरस पड़ते हैं। ये बादल इतनी तेज रफ्तार के साथ बरसते हैं कि मानो आसमान से पूरी की पूरी नदी का पानी एक साथ बह आया हो। इस तरह की प्राकृतिक घटनाओं को रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन प्राकृतिक संतुलन के जरिए इन्हें कम किया जा सकता है। इसके अलावा राहत बचाव कार्य के इंतजाम पहले से ही करने से इस तरह की आपदा से बचा जा सकता है।